ये प्रश्न कह रहा है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, Missing number यहाँ पे लास्ट वाले में दिया है, यहाँ पे कौन सी संख्या भरी जाएगी। दोस्तों जितने भी इसमें प्रश्न है सभी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न है, जो बार बार पूछे गए उन्हीं प्रश्नों को इसमें शामिल किया हूँ, ठीक है। तो इन प्रश्नों को खूब अच्छे से समझते हुए चलिए, और किसी अदर टॉपिक में भी आपको प्रॉब्लम है तो कमेंट कर दीजिएगा और मैं आपको टॉपिक वो भी पढ़ा दूंगा ताकि आप एकदम अच्छे से एग्जाम को पास कर जाए, ठीक है। तो अगला देखिए दोस्तों प्रश्न कह रहे हैं यहाँ पे Missing number बताना है, तो यहाँ पे Missing number कैसे बताएंगे। तो देखिए दोस्तों पहले हम देखेंगे पहले, पहले वाले में पंद्रह कैसे आया, दूसरे वाले में तीस कैसे आया। जैसे पहले वाले में पंद्रह आया है, दूसरे वाले में तीस आया है, वैसे ही दोस्तों इसमें भी हम लाएंगे। तो दोस्तों अगर हम इन संख्याओं को जोड़े तीन दो एक एक जोड़े तो क्या हो जाएगा, तीन दो पाँच एक छः एक सात हो जाएगा, ठीक है, सात हो जाएगा, पंद्रह नहीं होगा, पंद्रह नहीं होगा, पंद्रह क्योंकि ज़्यादा संख्या। तो अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इसका हम स्क्वायर कर देंगे। तीन का दोस्तों स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। दो का दोस्तों स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। एक का स्क्वायर करेंगे दोस्तों क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। इस एक का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। अब देखिए अब क्या करेंगे, तीन का स्क्वायर किए तो नौ और ये दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर एक एक। अब ये संख्याएं जोड़ेंगे तो चार और नौ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, तेरह, तेरह एक चौदह, चौदह एक पंद्रह, पंद्रह कहाँ पे, यहाँ पे बीच में दिया गया है, ठीक है। अब आगे देखेंगे यही प्रक्रिया हो रही है कि नहीं। फिर दोस्तों हम एक का स्क्वायर स्क्वायर करेंगे तो एक हो जाएगा, तीन का दोस्तों स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन तिरिका नौ हो जाएगा। चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह हो जाएगा, क्या हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, और इस दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक है। तो अब जोड़ेंगे दोस्तों इन इन सबको हम जोड़ेंगे तो ये चार एक पाँच हो जाएगा, और पाँच और नौ कितना हो जाएगा दोस्तों, नौ पाँच चौदह, और चौदह और सोलह जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्या करें, स्क्वायर करके जोड़ दे रहा है, ठीक है। तो यानी कि देखिए एक बार और समझा देता हूँ, एक का स्क्वायर किया तो एक और तीन का नौ, नौ एक दस, और दस और ये आपका सोलह कितना हो जाएगा दोस्तों, छब्बीस, और ये चार किया तो छब्बीस चार तीस, बीच में लिख दिया है, स्क्वायर करके योग कर दे रहा है यानी कि जोड़ दे रहा है, ठीक है। तो दो का दोस्तों इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा। इस दोस्तों चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और इस दोस्तों तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और दोस्तों इस पाँच का हम स्क्वायर कर देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब इन सबको हम जोड़ेंगे, स्क्वायर करके जोड़ना है, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ से देखें नौ और सोलह कितना हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस, और ये पच्चीस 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 पचास, और ये चार हो गया कितना, पच्चीस पच्चीस पचास चार चौवन। तो बीच में क्या संख्या भरी जाएगी, चौवन भरी जाएगी। क्या भरी जाएगी, चौवन। और चौवन किस ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर आपका डी में। तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो क्या किया है दोस्तों, इस प्रश्न में सभी संख्याओं का स्क्वायर किया है और बाहरी जितनी भी संख्याएं हैं उनका स्क्वायर करके जोड़ दिया। तो जोड़ दिया तो यहाँ पे क्या लास्ट में आ गया है, चौवन आ गया है। तो चौवन आपका ऑप्शन नंबर डी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो गया। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे।